Hello everyone, welcome to StudyIQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं उत्तर प्रदेश राज्य के करंट अफेयर पिछले 7 महीनों के 1 जनवरी से लेकर 31 जुलाई 2017 तक के कवर करूंगा। ये आने वाले जो भी एग्जाम है, जैसे जो 24 सितंबर को UPPCS का पेपर है या जो दूसरे एग्जाम होते हैं स्टेट लेवल पर, सब इंस्पेक्टर, पटवारी या जो भी एग्जाम है, उनमें आपकी मदद करेंगे। हमारे pen drive courses SSC, bank, UPSC, state PCS exams आदि के लिए उपलब्ध हैं। आप हमारी वेबसाइट पर जाकर ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं या फिर इनमें से कोई भी नंबर डायल कर सकते हैं। एक जरूरी सूचना, इससे पहले मैं ये वीडियो शुरू करूं, इस वीडियो में तो मैं सिर्फ उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर कवर करूंगा, लेकिन ओवरऑल पिछले 7 महीनों के जो 500 बेस्ट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है उनका भी वीडियो मैंने तैयार किया है। ये 4 वीडियो हमारे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड किए जा चुके हैं और 4 लाख से ज़्यादा लोग उन्हें ऑलरेडी देख चुके हैं और लाभान्वित हो चुके हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट्स में उनका लिंक मैंने दिया हुआ है। तो चलिए अब ज़्यादा विलंब ना करते हुए मैं शुरू करता हूँ। सबसे पहले मैं कवर करूँगा ओबिचुअरी। ओबिचुअरी का मतलब होता है जो मशहूर या विशेष व्यक्ति जिनका निधन हुआ पिछले 7 महीनों में। सबसे पहले वेद प्रकाश शर्मा जी, ये इनका देहांत हुआ मेरठ उत्तर प्रदेश में, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में। 62 साल के थे और इन्होंने लगभग 176 किताबें लिखी अपने जीवन में, जो 44 साल से ज़्यादा इनका लेखनी थी उसके अंदर। इनका एक खुद का पब्लिशिंग हाउस भी था जिसका नाम था तुलसी बुक्स पब्लिकेशन। इनकी जो फेमस किताबें हैं जैसे कैदी नंबर 1, वर्दी वाला गुंडा इत्यादि, और इनमें से बहुत सारी किताबें इनकी ऐसी हैं जिन पर मूवीज़ भी बनाई गई। फॉर एग्जाम्पल बहू मांगे इंसाफ, अनाम, सबसे बड़ा खिलाड़ी, वर्दी वाला गुंडा और इंटरनेशनल खिलाड़ी, ये सारी फिल्में इन्हीं की किताबों पर बेस्ड थी। और इनकी जो पहली किताब थी वो थी दहकते शहर। तो नाम याद रखिएगा, वेद प्रकाश शर्मा। दूसरे इंपॉर्टेंट व्यक्ति जो उत्तर प्रदेश में जिन एक्सपायर हुए, कर्नल निजामुद्दीन। ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बहुत करीबी थे, उनके वफादार थे, उनके ड्राइवर भी थे, उनके पर्सनल गार्ड भी थे। 116 वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ और ये 1943 से 1945 में आर्मी में भी सर्व किया इन्होंने। तो याद रखिए, इनका जो नेटिव विलेज था धकवा, आजमगढ़ में, वहाँ इनका निधन हुआ। मशहूर लेखक और जर्नलिस्ट पंडित धर्मशील चतुर्वेदी जी, इनका निधन हुआ वाराणसी में। बनारस के सबसे जो इंपॉर्टेंट व्यक्तियों में से एक वो थे ये। इनको बोलते ही थे अक्खड़ बनारसी। ये हास्य रस के कवि भी थे और इनको बोला जाता था प्यार से स्वयं में बनारस, यानी कि ये बनारस के प्रतीक थे। बनारस इन हिमसेल्फ, स्वयं में बनारस इन्हें कहा जाता था। और बनारस में दो इंपॉर्टेंट सम्मेलन होते हैं, महामूर्ख सम्मेलन और उलूक महोत्सव, उनको शुरू करने में इनकी अहम भूमिका थी। उत्तर प्रदेश में एक नई चीज़ इस बार की गई। उत्तर प्रदेश में जब चुनाव हुए थे तो उसमें 46 कॉन्स्टिट्यूएंसी यानी विधानसभा क्षेत्रों के अंदर पहली बार उर्दू इलेक्टोरल रोल्स यूज़ किए गए। उर्दू के अंदर पहले सिर्फ हिंदी और इंग्लिश में किए जाते थे, लेकिन पहली बार ये किया गया। स्टेट इलेक्शन कमीशन बोर्ड ने ये डिसाइड किया था, क्योंकि उत्तर प्रदेश में बहुत सिग्निफिकेंट आबादी है, वो मुसलमान जो इस्लाम धर्म है उसकी है, तो खासकर वेस्टर्न यूपी में। तो 46 कॉन्स्टिट्यूएंसी जो हैं ये 22 डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश के, उनमें उर्दू रोल्स रोल आउट किए गए।
उत्तर प्रदेश में एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट चल रहा है जिसका नाम है can Betwa project. इसमें उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दो हिस्सेदार हैं। इसमें जो कैन और बेतवा नदी हैं उन्हें आपस में जोड़ा जा रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है बेतवा नदी और ये है कैन नदी। ये अब ये जो लाल रंग की है ये है कैन और बेतवा को जो जोड़ा जा रहा है। इसको इस तरह से देखिए, ये बेतवा नदी है, ये कैन नदी है, इस तरह से जोड़ा जा रहा है। क्यों जोड़ा जा रहा है? क्योंकि कैन नदी जो है इसके अंदर पानी काफ़ी रहता है, कोई कमी नहीं है पानी की। लेकिन जो बेतवा नदी है इसमें पानी की काफ़ी कमी होती है। तो कैन से पानी बेतवा में जाएगा इसके थ्रू, जिससे बुंदेलखंड का जो इलाका है उसको पानी मिलेगा, जो काफ़ी सूखा इलाका है। अब प्रॉब्लम इसमें ये आ रही है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कैन नदी जो है, कैन से अगर बेतवा तक पानी जाएगा तो बीच में पड़ता है मध्य प्रदेश में पन्ना नेशनल पार्क। पन्ना ये एक मशहूर टाइगर रिजर्व भी है, बहुत सारे बाघ यहाँ पे रहते हैं। तो मध्य प्रदेश में जो बहुत इंपॉर्टेंट हमारे रिजर्व हैं जैसे पन्ना, पंच, बांधवगढ़ इत्यादि, उनमें से एक बहुत मुख्य है पन्ना। और पन्ना इसीलिए बीच में आ रहा है, इसीलिए पन्ना से लगभग 5500 हेक्टेयर की ज़मीन है जो शिफ्ट करी जानी है और इसलिए अब इसको परमिशन मिल गई है। हालांकि जो हमारे पर्यावरण संरक्षण करते हैं, जो वैज्ञानिक एनवायरनमेंट पे काम करते हैं, वो ये कह रहे हैं इससे पन्ना के टाइगर और वल्चर, क्योंकि पन्ना में टाइगर के अलावा वल्चर भी कंजर्व किए जाते हैं, यानी गिद्ध, उनको भी संरक्षण उनका किया जाता है। और वल्चर ऑलरेडी हमारे 90 से 95% कम हो चुके हैं पिछले सिर्फ 30 सालों के अंदर। तो इसीलिए जो पर्यावरण के लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि इससे बाघ और वल्चर दोनों पर फर्क पड़ेगा, लेकिन सरकार ने इसे मंजूरी दे दी है। इसे फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी और हमारे पर्यावरण मंत्रालय दोनों ने मंजूरी दे दी है। ये है can Betwa project और ये वही है जो मैंने आपको बताया था, 5500 हेक्टेयर जमीन पन्ना नेशनल पार्क की इसमें डाइवर्ट करी जानी है। इस प्रोजेक्ट पे पैसा कितना खर्च होगा? 10,000 करोड़ रुपए खर्च होगा। तो कैन है मध्य प्रदेश में और बेतवा है उत्तर प्रदेश में। और इस प्रोजेक्ट का फायदा ये होगा कि 6 लाख हेक्टेयर जमीन इसकी सिंचाई संभव हो पाएगी। एक और इंपॉर्टेंट चीज़, जो कैन नदी है उसके ऊपर एक डैम भी बनाया जाएगा, Dodhan village, Chhatarpur district of Madhya Pradesh के अंदर, जिसमें लगभग 60 मेगावाट की क्षमता पावर जनरेट करने की कैपेसिटी होगी। अब बात करते हैं G20 framework working group की जो मीटिंग हुई, तीसरी मीटिंग, वो वाराणसी के अंदर हुई थी। वाराणसी जो है ये नरेंद्र मोदी जी का जो लोकसभा क्षेत्र है वो है। तो तीसरी मीटिंग हुई G20 countries की, G20 framework working group की, और ये मार्च 28 से मार्च 29 में हुई उत्तर प्रदेश के अंदर वाराणसी में। और इसकी अध्यक्षता करी G20 की अध्यक्ष एंजेला मर्कल ने। अभी G20 की जो अध्यक्षता है वो जर्मनी के पास है और एंजेला मर्कल वहाँ की चांसलर है। इसमें जो 2 दिन की मीटिंग हुई, ये तीसरी मीटिंग थी जो जर्मन प्रेसिडेंसी के अंडर हुई थी, यानी जर्मनी जो अध्यक्षता कर रहा है उसके अंडर हुई थी। एक मीटिंग और इनकी जर्मनी की अध्यक्षता के अंदर बची है। तो जो ओवरऑल G20 meeting भी हुई थी इस बार, वो हैमबर्ग के अंदर हुई थी, जर्मनी के अंदर, ये भी याद रखिए, जो प्रॉपर जी समिट होता है हर साल। और इसको को होस्ट किया हमारे वित्त मंत्रालय ने और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने।
एक बात और याद रखिए, ये चौथी ऐसी फ्रेमवर्क वर्किंग ग्रुप की मीटिंग है जो भारत के अंदर हुई है। इससे पहले भारत के अंदर नीमराणा में हुई थी 2012 में, गोवा में हुई थी 2014 में और केरल में हुई थी 2015 में। तो ये चौथी मीटिंग है जो भारत में हुई फ्रेमवर्क वर्किंग ग्रुप की। और इसका इनॉग्रेशन किसने किया? शक्तिकांत दास, जो उस वक्त, याद रखिए उस वक्त, अभी नहीं, उस वक्त वो इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी थे। आज की तारीख में हमारे इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी हैं सुभाष चंद्र गर्ग। सुभाष चंद्र गर्ग। जब शक्तिकांत दास रिटायर हुए थे तो तपन रे को थोड़े समय के लिए एडिशनल चार्ज दिया गया था, लेकिन अब हमारे पास एक प्रॉपर इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी हैं जिनका नाम है सुभाष चंद्र गर्ग। और अगर मैं G20 की बात करूं तो ये 1999 में बना था और जो 12वीं G20 summit है इस बार हुई थी हैमबर्ग जर्मनी में, जैसा मैंने बताया। 13वीं G20 summit होगी अगले साल अर्जेंटीना में और 14वीं होगी जापान में 2020 में। जापान में 2020 के अंदर ही टोक्यो में ओलंपिक खेल भी खेले जाएंगे। और उत्तर प्रदेश इलेक्शन की बात करते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में इस बार जो वोटर टर्नआउट था वो था 61.04% और ये आप सीट्स देख सकते हैं यहाँ पे। तो बीजेपी ने बहुत भारी बहुमत जीता इस बार। टोटल 403 सीट है विधानसभा में, उनमें से 325 जो सीट है वो इस बार बीजेपी को मिली और अखिलेश यादव और कांग्रेस ने मिलकर चुनाव लड़ा था, उनको मिली सिर्फ 54 और तीसरे नंबर पे मायावती को सिर्फ 19 सीट। तो बीजेपी ने बहुत हैंडसमली ये जीता इस बार। और आप यहाँ वोट शेयर वगैरह देख सकते हैं, 41.4% आउट ऑफ 61% ये बीजेपी को वोट मिले इस बार। पिछली बार से 278 सीट बीजेपी ने ज़्यादा जीती। और आप जानते हैं जो चीफ मिनिस्टर बने वो बने योगी आदित्यनाथ। तो योगी आदित्यनाथ जो हैं ये 21वें चीफ मिनिस्टर बने उत्तर प्रदेश के। इनको शपथ दिलाई गवर्नर राम नायक ने। मुख्यमंत्री को हमेशा शपथ दिलाते हैं गवर्नर, और इनको जो शपथ दिलाई गई वो कहाँ दिलाई गई? कांशी राम स्मृति उपवन जो है लखनऊ के अंदर। इसके अलावा दो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर भी बनाए गए, केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा। इसके अलावा एक और चीज़ याद रखिए, स्वतंत्र देव सिंह ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं जिनके पास इंडिपेंडेंट चार्ज है ट्रांसपोर्ट एंड प्रोटोकॉल का, और ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं पावर के लिए। मिनिस्टर ऑफ स्टेट, पावर नहीं, पावर मंत्री हैं श्रीकांत शर्मा, लेकिन ये minister of state for power हैं जो श्रीकांत शर्मा की मदद करते हैं। और दूसरे हैं मोहसिन राजा, ये हैं minister of state for science and technology, electronics, IT, Muslim Waqf और हज। अब इसमें ये मैं इनके नाम क्यों बता रहा हूँ आपको, क्योंकि योगी आदित्यनाथ जो हैं इनको विधानसभा या विधान परिषद का मेंबर बनना पड़ेगा। देखिए रूल ये होता है कि कोई व्यक्ति अगर वो विधानसभा और विधान परिषद यानी लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर नहीं है तो भी मुख्यमंत्री बन सकता है, तो भी कैबिनेट मिनिस्टर बन सकता है, प्रोवाइडेड उसे अगले 6 महीने के अंदर या तो विधानसभा का या विधान परिषद का मेंबर बनना पड़ेगा। तो योगी आदित्यनाथ जो हैं ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, लोकसभा से चुने गए हैं गोरखपुर से, ये विधानसभा या विधान परिषद के मेंबर नहीं है, इसलिए इन्हें रेजिग्नेशन देना पड़ेगा और चुनाव जीतना पड़ेगा कहीं से, या फिर इन्हें विधान परिषद का मेंबर बनना पड़ेगा।
यही अप्लाई होता है स्वतंत्र देव सिंह के ऊपर। स्वतंत्र देव सिंह अभी तक ना विधानसभा के मेंबर हैं ना विधान परिषद के मेंबर हैं। मोहसिन राजा ना विधानसभा के मेंबर हैं ना विधान परिषद के मेंबर हैं। इतना ही नहीं, जो दोनों डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा, वो ना विधानसभा के मेंबर हैं ना विधान परिषद के मेंबर हैं। केशव प्रसाद मौर्य जो हैं वो फुलपुर इलाहाबाद से लोकसभा के मेंबर हैं, लेकिन विधानसभा के मेंबर नहीं है। तो ये अगर क्वेश्चन आए कि कितने उत्तर प्रदेश के कैबिनेट में मंत्री हैं जो कोई भी विधानसभा ना विधान परिषद के मेंबर हैं, तो आंसर है 4, मुख्यमंत्री के अलावा 2 deputy chief minister Keshav Prasad Maurya और दिनेश शर्मा, डॉक्टर दिनेश शर्मा, और मोहसिन राजा और स्वतंत्र देव सिंह। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात एक और भी ये है कि मोहसिन राजा जो हैं ये अकेले मुस्लिम हैं जो कैबिनेट में जिन्हें जगह मिली है, अकेले मुस्लिम हैं ये, याद रखिए। और ये रणजी ट्रॉफी क्रिकेटर रह चुके हैं। अभी जो कैबिनेट है उत्तर प्रदेश का उसमें 2 क्रिकेटर हैं, एक है चेतन चौहान और एक है मोहसिन राजा। चेतन चौहान भी क्रिकेट खेलते थे, मोहसिन राजा लेकिन रणजी ट्रॉफी खेलते थे। चेतन चौहान भारत के लिए क्रिकेट खेल चुके हैं। और चेतन चौहान जो है वो निफ्ट के national institute of fashion technology के चेयरमैन थे अभी 2 महीने पहले तक। तो ये सब याद रखिए आप। और इस बार जो 403 सीटों पर चुनाव लड़ा बीजेपी ने, उनमें एक भी मुस्लिम कैंडिडेट नहीं था, ये भी याद रखिए। मोहसिन राजा जो हैं ये शिया मुस्लिम हैं, इनकी जो पत्नी है ये एक सुन्नी मुस्लिम है, इनका नाम है फौजिया सरवात फातिमा। और जैसा मैंने बताया ये अकेले मुस्लिम हैं जो योगी आदित्यनाथ के कैबिनेट में हैं। 2010 में जो मोहसिन राजा हैं इन्होंने खुद अपनी पार्टी बनाई थी जिसका नाम था साफीपुर विकास मंच। इनकी जो पत्नी है वो साफीपुर से चुनाव में खड़ी भी हुई थी एक निर्दलीय के तौर पर, लेकिन वो चुनाव हार गई थी। और ये है उत्तर प्रदेश का कैबिनेट। अब इसमें आपको जो कैबिनेट रैंक के मंत्री हैं सिर्फ वो याद रखने हैं। आपसे मिनिस्टर ऑफ स्टेट या minister of state with independent charge state के अंदर वो नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन कैबिनेट मिनिस्टर पूछे जा सकते हैं, खासकर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, जैसे श्री योगी आदित्यनाथ, इनके पास गृह मंत्रालय भी है, housing, urban planning, revenue, food, logistic, बहुत सारे मंत्रालय इनके पास हैं, लगभग 10-15 से ज़्यादा हैं। फिर हैं केशव प्रसाद मौर्य जो उप मुख्यमंत्री हैं, इनके पास PWD है, फूड प्रोसेसिंग, एंटरटेनमेंट, टैक्स और पब्लिक एंटरप्राइजेज। डॉक्टर दिनेश शर्मा, इनके ये भी उप मुख्यमंत्री हैं, इनके पास सेकेंडरी एजुकेशन, हायर मतलब एजुकेशन इनके पास है, विज्ञान अनुसंधान, साइंस टेक्नोलॉजी इनके पास है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सूचना प्रौद्योगिकी और इलेक्ट्रॉनिक्स इनके पास है। सूर्य प्रताप शाही के पास एग्रीकल्चर, ये एग्रीकल्चर मंत्री हैं मेनली, तो याद रखिए सूर्य प्रताप शाही, सुरेश खन्ना, स्वामी प्रसाद मौर्य और सतीश महाना। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने बताया चेतन चौहान जो क्रिकेटर हैं ये खेल मंत्री हैं वहाँ के, और इनमें इंपॉर्टेंट और आप याद रख सकते हैं दारा सिंह चौहान, ये वहाँ के वन विभाग पर्यावरण मंत्री हैं उत्तर प्रदेश के। राजेश अग्रवाल ये वित्त फाइनेंस संभालते हैं। रीता बहुगुणा जोशी ये पहले कांग्रेस में थी, फिर छलांग मार के ये बीजेपी में आ गई थी, तो ये वुमेन्स वेलफेयर, फैमिली वेलफेयर और मदर एंड चाइल्ड वेलफेयर। तो बस श्रीकांत शर्मा भी इंपॉर्टेंट है, मथुरा से ये मथुरा से ये विधायक हैं और ये हैं एनर्जी ऊर्जा मंत्री। सिद्धार्थनाथ सिंह, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि लाल बहादुर शास्त्री के पोते हैं ये, हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री भारत के लाल बहादुर शास्त्री, उनके पोते हैं सिद्धार्थनाथ सिंह, ये वहाँ के हेल्थ मिनिस्टर हैं। Shri Mukut Bihari Verma cooperatives, Ashutosh Tandon technical education और मेडिकल एजुकेशन, नंद गोपाल गुप्ता जिन्हें नंदी बोलते हैं, ये stamp and court fee registration और नागरिक उड्डयन विभाग। चलिए, योगी आदित्यनाथ का जो असली नाम है वो है अजय सिंह बिष्ट। अजय सिंह बिष्ट, इन्होंने बीएससी किया हुआ है मैथ्स में HNB Garhwal university से। गोरखनाथ जो मंदिर है उसके ये मुख्य पुजारी रह चुके हैं। ये ईस्टर्न यूपी की बात हो रही है यहाँ पे, गोरखपुर की। और गोरखपुर की जो सीट है ये 1998 से लगातार जीत रहे हैं। जब इन्होंने पहली बार जीती थी लोकसभा में चुने गए थे, 26 साल के सिर्फ ये थे, और उस वक्त 12वीं लोकसभा चल रही थी, उसमें ये सबसे यंग एमपी थे, सांसद थे। कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी आपसे पूछ सकते हैं। अब अगर पूछें जो केशव जो मौर्य हैं और दिनेश शर्मा हैं वो डेप्यूटी सीएम है, लेकिन उनकी तो कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी है ही नहीं क्योंकि वो विधानसभा के मेंबर है ही नहीं, तो वो उन्हें तो अब चुना जाना है। तो अब देखते हैं कहाँ से खड़े होते हैं वो। सिद्धार्थनाथ सिंह चुने गए इलाहाबाद वेस्ट से, रीता बहुगुणा जोशी लखनऊ कैंट से, श्रीकांत शर्मा मथुरा से, चेतन चौहान जो हैं ये नौगवान सदत कॉन्स्टिट्यूएंसी है जो अमरोहा डिस्ट्रिक्ट से के अंदर है, ये विधानसभा क्षेत्र है इनका, और ये निफ्ट के चेयरमैन थे जून तक, फिर इनको रिप्लेस कर दिया गया राजेश शाह से। तो अब निफ्ट के चेयरमैन ये नहीं है, राजेश शाह है। और ये निफ्ट के चेयरमैन क्यों नहीं है? क्योंकि अगर ये सेंटर लेवल पे किसी ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन है तो he is holding office of profit, holding a public post, तो फिर ये स्टेट लेवल पे नहीं मंत्री बन सकते थे। तो स्टेट लेवल पे इन्हें एक मंत्री बनना है तो फिर इन्हें वहां से रिजाइन करना पड़ेगा, और इन्हें खेल मंत्री बनाया गया तो फिर इन्हें रिजाइन करना पड़ा एज अ निफ्ट चेयरमैन। अब इनको सबको चुना जाना है, तो जैसा मैंने बताया 4 मंत्री हैं उत्तर प्रदेश के कैबिनेट में और फिर योगी आदित्यनाथ हैं। इन पांचों को, टोटल 5 हैं, और अगर मुख्यमंत्री के अलावा पूछे तो 4। इन पांचों को अब विधानसभा या विधान परिषद का मेंबर बनना पड़ेगा। 2 ही महीने बचे हैं, 4 महीने ऑलरेडी पूरे हो चुके हैं सरकार को, योगी सरकार को। तो केशव प्रसाद मौर्य जो हैं ये सांसद हैं लेकिन फुलपुर इलाहाबाद से, लेकिन ये विधायक नहीं हैं। डॉक्टर दिनेश शर्मा ये लखनऊ के मेयर रह चुके हैं, ये याद रखिए। तो दोनों उप मुख्यमंत्री के बारे में ये चीज़ें आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़, उत्तर प्रदेश की 4 ऐसे पवित्र स्थान हैं, पवित्र शहर हैं जिनको 24/7 लाइट सप्लाई दी जाएगी, और ये हैं अयोध्या, वाराणसी। वाराणसी का पुराना नाम था बनारस, इसे हेरिटेज सिटी भी कहते हैं। अयोध्या सरयू नदी के किनारे है, यहाँ पे अब राम जन्मभूमि विवाद चल रहा है और सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने ही वाला है। मथुरा और गोरखपुर, ये हैं 4 पवित्र स्थान जहाँ पे 24/7 बिजली अवेलेबल करवाई जाएगी। ये अनाउंसमेंट की थी श्रीकांत शर्मा ने, जो वहाँ के पावर मिनिस्टर हैं।
जो सीएम है योगी आदित्यनाथ, इन्होंने उत्तर प्रदेश के जो स्कूल, कॉलेज और गवर्नमेंट बिल्डिंग, वहाँ पे पान और गुटखा दोनों बैन कर दिए हैं। इसके अलावा जो भी ऑफिसर हैं उत्तर प्रदेश के, अफसरशाही के अंदर जो लोग हैं, उनको ये कहा गया है कि एक साल में 100 घंटे आपको क्लीनलीनेस को डिवोट करने हैं, स्वच्छ भारत को डिवोट करने हैं। यानी आपको ये शपथ ली गई है उनके द्वारा कि वो क्लीन इंडिया कैंपेन यानी स्वच्छ भारत अभियान में कम से कम 100 घंटे हर साल लगाएंगे। इसके अलावा आप जानते हैं उत्तर प्रदेश में जो किसानों का कर्ज है, सरकार ने वो माफ़ करने का निर्णय लिया है। लेकिन इसमें एक बात याद रखिए, बड़े फार्मर नहीं है, सिर्फ स्मॉल और मार्जिनल फार्मर हैं। और टोटल जो पैसा खर्च होगा वो होगा 36,359 करोड़ रुपए। इसमें 1 लाख रुपए तक का लोन जो है वो माफ़ किया जाएगा स्मॉल और मार्जिनल फार्मर का। इसके अलावा 5,630 करोड़ जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट हैं वो 7 लाख किसानों के, वो भी माफ़ किए जाएंगे। ये एक अच्छी न्यूज़ है और नहीं भी है। जो नहीं है वो इसलिए बता देता हूँ क्योंकि जो फिस्कल डेफिसिट है, फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, देखिए एक होती है आपकी आमदनी और एक होता है आपका खर्चा। यानी आमदनी को बोलते हैं आय और खर्चे को बोलते हैं व्यय। अगर आपकी आमदनी ज़्यादा होगी और खर्चे कम तो ठीक है, लेकिन अगर आपकी आमदनी कम है और खर्चे ज़्यादा हैं तो आप डेफिसिट के अंदर आ जाएंगे, उसको बोलते हैं फिस्कल डेफिसिट। तो सरकार की जब खर्चे ज़्यादा हो जाते हैं और कमाई कम होती है तो उसको बोलते हैं फिस्कल डेफिसिट। और भारत का जो राज्य हैं सारे, उनका फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा है। जब हमारा वैश्वीकरण हुआ था, लिबरलाइजेशन 1991 में, तो 18,790 करोड़ सिर्फ सारे राज्यों का मिला के फिस्कल डेफिसिट था, भारत के जितने भी उस वक्त राज्य थे सबका मिला के। आज भारत के 29 राज्य हैं, उनका फिस्कल डेफिसिट सबका मिला के है 4,93,000 करोड़, यानी लगभग 5 लाख करोड़। और इसमें सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश का है, याद रखिए। फिर उत्तर प्रदेश का जो फिस्कल डेफिसिट है वो 1991 में था सिर्फ 3,000 करोड़। आज की तारीख में उत्तर प्रदेश का फिस्कल डेफिसिट है 64,322 करोड़, 320 करोड़। तो सबसे नंबर 1 पे उत्तर प्रदेश है और दूसरे नंबर पे राजस्थान है। और यानी फिस्कल डेफिसिट इन्हें कम करना है, फिस्कल डेफिसिट कम करना है तो इन्हें खर्चा कम करना पड़ेगा। और ऊपर से अब इन्होंने अनाउंस करा है कि हम फार्मर का 36,000 करोड़ का लोन माफ कर देंगे, तो वो और ज़्यादा दबाव पड़ेगा स्टेट एक्सचेकर के ऊपर। तो और इंडिया का जो फिस्कल डेफिसिट टारगेट है वो है 3.2% ऑफ जीडीपी इस साल के लिए, ये अनाउंस किया था हमारे वित्त मंत्री और हमारे जो रक्षा मंत्री भी हैं अरुण जेटली ने इस साल के बजट में। योगी आदित्यनाथ ने एक anti mafia land task force बनाया है, जो लैंड एनक्रोचमेंट है यानी जो ज़मीन का अतिक्रमण है उसको रोकने के लिए, खासकर धर्म के नाम पर। धर्म के नाम पर बहुत ज़्यादा अतिक्रमण होता है ज़मीन का, ज़मीनें हथिया ली जाती हैं, और इसके लिए ये बनाई है anti mafia land task force. इसके 4 टायर होंगे, 4 टीयर होंगे, मतलब एक लेयर होते हैं जिसे एक्लोन्स बोलते हैं, पहले नीचे कोई और, फिर उसके ऊपर कोई और, इस तरह से हायरार्की होती है। तो उसमें हेड होंगे इनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी, फिर नीचे होंगे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और फिर होंगे सब डिविजनल मजिस्ट्रेट। और उत्तर प्रदेश के जो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं वो है सुलखान सिंह। एक बात याद रखिए, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होता है ये सबसे सीनियर पुलिस ऑफिसर होता है एक पूरे राज्य में, तो ये सबसे सीनियर आईपीएस ऑफिसर होता है, सबसे सीनियर डीजीपी के ऊपर कोई नहीं होता।
उत्तर प्रदेश की सरकार 40 योगा वेलनेस सेंटर बना रही है 40 डिस्ट्रिक्ट के अंदर। टोटल कितने बनेंगे? 40 योगा वेलनेस सेंटर। और ये डिसीजन लिया गया जो अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया गया था उसकी सेलिब्रेशन के दौरान। इन 40 में से 23 जो होंगे वो आयुर्वेदिक हॉस्पिटल्स के अंदर होंगे, 12 होंगे होम्योपैथिक और 7 होंगे यूनानी हॉस्पिटल और कॉलेजेस के अंदर। इसके अलावा पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स हैं जो वो भी स्टार्ट हो रहे हैं गवर्नमेंट आयुर्वेदिक कॉलेज वाराणसी के अंदर, यूनानी कॉलेज इलाहाबाद के अंदर, गवर्नमेंट होम्योपैथिक कॉलेज इलाहाबाद और टीटी कॉलेज लखनऊ के अंदर। एक और इंपॉर्टेंट सूचना, पहला हर्बल गार्डन बनेगा उत्तर प्रदेश का, वो कहाँ बनेगा? गवर्नमेंट नेशनल होम्योपैथिक कॉलेज और हॉस्पिटल लखनऊ के अंदर, जिससे जो किसान हैं उन्हें इस बात की प्रेरणा दी जा सके कि वो हर्बल प्लांट उगाएं। सरकार ने 2 एयरपोर्ट का नाम पलट दिया है, एक तो गोरखपुर और एक आगरा का एयरपोर्ट। आगरा का एयरपोर्ट है उसका नाम रख दिया है पंडित दीनदयाल उपाध्याय एयरपोर्ट। अभी अभी एक काम इन्होंने और करा है, जो मुगल सराय स्टेशन है, रेलवे स्टेशन है मुगल सराय, भारत का कहते हैं सबसे बिजी रेलवे स्टेशन है ये, तो मुगल सराय का नाम पलट के भी अब पलट दिया इन्होंने, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के नाम पर रख दिया है। और जो गोरखपुर एयरपोर्ट है इसका नाम अब हो गया है महायोगी गोरखपुर एयरपोर्ट, और आगरा एयरपोर्ट का नाम है पंडित दीनदयाल उपाध्याय एयरपोर्ट। इसके अलावा जो वहाँ का डिसेबल्ड यानी जो अपंग लोग हैं, जो विकलांग जिन्हें कहते हैं, हालांकि नरेंद्र मोदी जी ने इनके लिए एक वर्ड दिया है वो है दिव्यांग, तो विकलांग की बजाय अब वर्ड यूज़ किया जाता है दिव्यांग। तो डिपार्टमेंट ऑफ डिसेबल्ड वेलफेयर जो है उसका नाम पलट के अब रख दिया गया है दिव्यांग जन विकास एम्पावरमेंट। इसके अलावा उत्तर प्रदेश पहला राज्य है जिसने एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनेगी जहां पे दिव्यांग के लिए, तो ये उत्तर प्रदेश में बनेगी, लोकेशन अभी डिसाइड होगी। और एचआरडी मिनिस्टर जो है हमारे प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने ये डिसीजन लिया क्योंकि एजुकेशन जो है वो मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के अंडर आता है। और उन्होंने ये भी कहा कि खास स्पेशल तरह के टीचर दिए जाएंगे इनके लिए जो खास तौर पे एजुकेशन देंगे दिव्यांग को, यानी जो डिफरेंटली एबल्ड हैं उनको। उत्तर प्रदेश की सरकार ने एक म्यूजिक विलेज बनाने का निर्णय लिया है, एक तरह का संगीत गांव। ये हमारे जो भारत रत्न जो हैं थे, अब तो नहीं रहे, ये शहनाई वादक थे उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, उनके नाम पे ये होगा और इसका नाम रखा जाएगा बिस्मिल्लाह खान संगीत ग्राम। बिस्मिल्लाह खान संगीत ग्राम ये वाराणसी में बनेगा और ये इसमें मदद करेंगी पद्मश्री जीत चुकी गोमा घोष, जो कि बिस्मिल्लाह खान जी की एडॉप्टेड डॉटर थी। इसमें एक ट्रेनिंग और रिसर्च सेंटर भी होगा, एक म्यूजियम भी होगा और जितने भी म्यूजिकल घराने वगैरह होते हैं, खास जो उत्तर प्रदेश के मुख्य घराने हैं म्यूजिक के, उनसे रिलेटेड इसमें चीज़ें रखी जाएंगी। उत्तर प्रदेश ने एक स्कीम ख़त्म कर दी जो समाजवादी पार्टी ने चलाई हुई थी। इस स्कीम का नाम है समाजवादी पेंशन योजना, समाजवादी पेंशन स्कीम। इसमें जो भी गरीबी रेखा के नीचे परिवार है उनको हर महीने 500 रुपये दिए जाते थे। ये स्कीम योगी आदित्यनाथ ने ख़त्म कर दी है। तो ये स्कीम क्या थी? इसमें जो 40 लाख परिवार हैं जो गरीबी रेखा के नीचे हैं उत्तर प्रदेश में, उनको हर महीने 500 रुपये दिए जाते थे। और इससे पहले जो योजना थी वो थी रानी लक्ष्मीबाई पेंशन योजना, जिसको समाजवादी पार्टी ने अपना नाम देके शुरू किया था, समाजवादी नाम बदल दिया था, समाजवादी पेंशन योजना उसका नाम रख दिया था। 500 रुपये इसमें दिए जाते थे।
मंथली पेंशन दी जाती थी और हर जो 50 रुपये ये हर साल बढ़ा दिए जाते थे। कहने का मतलब कोई गरीबी रेखा के नीचे परिवार है, पहले साल उन्हें मिलेगा 500, अगले साल मिलेगा 550, उससे अगले साल 600, यानी हर साल 50 रुपये बढ़ा दिए जाते थे। कब तक? जब तक वो 750 ना हो जाए। और इसमें ऐसा नहीं है कि ये पैसे बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, आपको कुछ टारगेट दिए जाते थे, जैसे बच्चों की शिक्षा, लिटरेसी, हेल्थ स्टैंडर्ड वगैरह, अगर वो मेंटेन किए जाएंगे, फुलफिल होंगे, तभी वो इंक्रीज़ किया जाएगा, और अगर वो फुलफिल नहीं की जाएंगी कंडीशन तो फिर बेनिफिट नहीं मिलेंगे, लाभ नहीं मिलेंगे। ये जो स्कीम थी ये Uttar Pradesh state welfare department इसे इंप्लीमेंट कर रहा था, लागू कर रहा था। उत्तर प्रदेश की सरकार ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करा है हमारी केंद्र सरकार के साथ। इसको बोलते हैं पावर फॉर ऑल स्कीम, यानी जो सारे राज्य हैं उनमें बिजली होनी चाहिए। इस स्कीम का उद्देश्य ये है कि उत्तर प्रदेश में 2018 तक जो है वो बिजली होनी चाहिए, पावर सप्लाई होनी चाहिए। उसके अलावा हर घर में, एवरी हाउस और हर खेत में 2019 तक एक बिजली का कनेक्शन होना चाहिए। तो इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट है 40,000 करोड़ और इसमें 20,000 करोड़ खर्चा किया जाएगा 2018 तक। इसके अलावा स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे जिनसे बिजली की चोरी रोकी जा सके, और एक हेल्पलाइन नंबर है जिसमें अगर बिजली विभाग से रिलेटेड कोई भी आपकी शिकायत है तो आप दर्ज कर सकते हैं। ये नंबर है 1912। उत्तर प्रदेश की सरकार ने एम्बुलेंस भी लॉन्च करी जो गायें हैं उनके लिए, इसका नाम है गौवंश चिकित्सा मोबाइल वैन। तो जो गाय अगर सड़क पे कोई है और उसको कोई देखने वाला नहीं है, या कोई गाय बीमार है, इंजर्ड है, या कोई गाय को किसी भी तरह की प्रॉब्लम है, तो आप गाय के लिए ये स्पेशल एम्बुलेंस स्टार्ट की गई हैं। इनका नाम है गौवंश चिकित्सा मोबाइल वैन। और उत्तर प्रदेश ऐसा करने वाला दूसरा राज्य है, पहला राज्य था मध्य प्रदेश। आईआईटी खड़गपुर जो है इसने ब्रिटिश जियोलॉजिकल सर्वे यानी BGS के साथ एक अनुबंध किया है। दोनों मिलकर वाराणसी को ये स्मार्ट सिटी बनाएंगे। याद रखिए, इसमें एक 3D model बनाया गया है जो वहाँ की ज्योग्राफी को अच्छे से देखेगा और फिर देखेगा कि वहाँ पे जो रोड है वो कैसे बिछाए जा सकते हैं, सेवाएं जो हैं उनकी जो संरचना है, उनकी जो भूमिका रूप व्यवस्था है यानी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कैसे मजबूत किया जा सकता है, और जियो साइंटिफिक मेथड जैसे ज़मीन को खोदना, रिमोट सेंसिंग इत्यादि कैसे यूज़ किए जा सकते हैं, यानी टेक्नोलॉजी की मदद से वाराणसी को स्मार्ट सिटी बनाया जाएगा। और कौन सा आईआईटी बना रहा है? आईआईटी खड़गपुर। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट रोग है जो उत्तर प्रदेश में फैलता है जिसको बोलते हैं जैपनीज एंसेफेलाइटिस। जैपनीज एंसेफेलाइटिस के लिए, उसके टीकाकरण के लिए उत्तर प्रदेश की सरकार ने एक कैंपेन लॉन्च करा उत्तर प्रदेश के 38 जिलों के अंदर, और ये लॉन्च किया गया कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट से। कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट से, जहाँ पे एयरपोर्ट भी बनने वाला है। दो जगह एयरपोर्ट बनेगा, एक तो ग्रेटर नोएडा में बनेगा और एक कुशीनगर में बनेगा। दो नए एयरपोर्ट बनेंगे उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की सरकार ने दो लोकल बॉडीज हैं जिनको आपस में जोड़ दिया है। एक तो जोड़ा है मथुरा वृंदावन को आपस में जोड़ दिया और एक अयोध्या और फैजाबाद को आपस में जोड़ के एक कर दिया। तो इस जो मथुरा वृंदावन है इनके नगर निगम और अयोध्या फैजाबाद है इनको एक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का दर्जा दिया है, नगर निगम का दर्जा दिया है, याद रखिए। तो दोनों को जोड़ दिया है, एक मथुरा वृंदावन को आपस में और एक अयोध्या फैजाबाद को आपस में। इनके जो लोकल बॉडी है इनको आपस में मर्ज कर दिया गया है। ये इसलिए किया गया है जिससे टूरिस्ट को, जो पर्यटन, जो सैलानी है उनको अच्छी सुविधाएं प्रदान की जा सकें।
उत्तर प्रदेश की सरकार ने जो डॉक्टर्स की रिटायरमेंट एज है वो 60 से बढ़ा के 62 कर दी है, क्योंकि डॉक्टर्स की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है सरकारी अस्पतालों में, खासकर जो रूरल एरिया है उत्तर प्रदेश के उनमें। तो आप जानते हैं उत्तर प्रदेश की आबादी बहुत ज़्यादा है, 20 करोड़ के आसपास है वहाँ की आबादी, तो इतने बड़े एरिया में जो रूरल पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और उसमें डॉक्टर्स की शॉर्टेज बहुत ज़्यादा है, तो डॉक्टर्स की कमी ना हो इसलिए उनकी रिटायरमेंट एज 60 से बढ़ा के कर दी 62। वाराणसी जो है ये भारत का पहला ऐसा स्थान है जिसको मिलेगा फ्रीट विलेज, याद रखिए। और इसे बना कौन रहा है? Inland Waterways Authority of India. ये भारत का पहला फ्रीट विलेज है और इसमें जो लॉजिस्टिक्स वगैरह हैं वो इंप्रूव की जा सकेंगी। इसके अलावा एक भारत का जो सबसे बड़ा नेशनल वाटरवे 1, यानी जो पानी वाला रास्ता बोलते हैं, नदी के अंदर होता है, जैसे हाईवे होते हैं वैसे ही वाटरवे होते हैं, वो है हल्दिया से इलाहाबाद, गंगा नदी के ऊपर। यह है भारत का सबसे बड़ा, इसको बोलते हैं नेशनल वाटरवे 1। इसके अलावा जैसा मैंने बताया दो नए एयरपोर्ट बनेंगे उत्तर प्रदेश में, एक तो बनेगा ग्रेटर नोएडा में और दूसरा बनेगा कुशीनगर में। ग्रेटर नोएडा में ये बनेगा जेवार में, अगले 5-6 साल में स्टार्ट हो जाएगा ये, और इससे दिल्ली जो एयरपोर्ट है उस पर कंजेशन कम होगा, भीड़ कम होगी। और दूसरा बनेगा कुशीनगर में। दोनों की परमिशन सरकार ने अप्रूव कर दी है। अदानी ग्रुप जो है, अदानी ग्रुप वो एक सौर ऊर्जा का प्लांट लगा रहा है महोबा डिस्ट्रिक्ट जो है उत्तर प्रदेश का, वहाँ पे। इसकी क्षमता होगी 50 मेगावाट। ये एक सोलर फोटोवोल्टाइक प्लांट होगा और नेशनल सोलर मिशन स्कीम के तहत इसे बनाया जाएगा। इसकी कॉस्ट होगी 315 करोड़ रुपए। आईआईटी कानपुर जो है उन्होंने ये डिसाइड किया है कि जो पीटी उषा, जिन्हें उड़न परी कहते थे, बहुत अच्छी धावक थी हमारी और ओलंपिक खेलों में इन्होंने भारत का नाम रोशन किया, एशियन गेम्स में नाम रोशन किया, बहुत सारे मेडल जीते, तो पीटी उषा को डॉक्टर की उपाधि दी जाएगी, यानी डॉक्टरेट डिग्री दी जाएगी। और आईआईटी कानपुर के अभी 50 साल पूरे हुए। संसद आदर्श ग्राम योजना, जिसे बोलते हैं शॉर्ट में SSGY, इसके तहत प्रधानमंत्री मोदी ने 3 गांव गोद लिए हुए हैं। सबसे पहला गांव जो गोद लिया था, तीनों वाराणसी के अंदर है, जो इनका लोकसभा चुनाव क्षेत्र है। पहला गांव गोद लिया था उसका नाम था जयापुर, और दूसरा था वो था नागेपुर, और तीसरा अभी अभी गोद लिया बिल्कुल, जिसको हम पहलवानों का गांव बोलते हैं, इसका नाम है काकराहिया। काकराहिया। उत्तर प्रदेश की सरकार ने यह कहा है अगर कोई फिल्म है बॉलीवुड की, उसकी शूटिंग 50% या उससे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में होती है तो उस पर जीएसटी उस फिल्म की टिकट्स पे नहीं लेंगे हम। ये एक तरह का इन्होंने स्टेप इसलिए लिया है जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फिल्मों की शूटिंग उत्तर प्रदेश के अंदर हो, उत्तर प्रदेश के पर्यटन को भी उससे बढ़ावा मिलेगा। और एक और अनाउंसमेंट करी है कि ODF यानी ओपन डिफिकेशन फ्री, हम खुले में शौचमुक्त करेंगे उत्तर प्रदेश के 30 जिलों को 31 दिसंबर तक इस साल, ये टारगेट इन्होंने रखा है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में 44,000 टॉयलेट हर दिन में इनको बनाने हैं अगर इन्हें पूरे राज्य को ओपन डिफिकेशन फ्री करना है 2 अक्टूबर अगले साल तक। जो योगी आदित्यनाथ की सरकार है उन्होंने ये कहा है कि 2 अक्टूबर 2018 तक हम पूरे राज्य को खुले में शौचमुक्त कर देंगे। तो अगर ये करना है तो 44,000 टॉयलेट हर दिन बनाने पड़ेंगे।
एक इसमें यह भी पूछ सकते हैं कि भारत का पहला राज्य कौन सा है जो ओपन डिफिकेशन फ्री बनाए, तो वो है Sikkim. Sikkim open defecation free बनने वाला पहला भारत का राज्य है। उत्तर प्रदेश की सरकार ने जो एक टारगेट रखा है योगी आदित्यनाथ ने, वो ये कि अगले 5 साल के अंदर 70 लाख जॉब क्रिएट किए जाएंगे, जिनमें से जो 10 लाख जॉब हैं वो वोकेशनल एजुकेशन के थ्रू और कौशल विकास के थ्रू यानी स्किल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के थ्रू जनरेट किए जाएंगे। तो टोटल जॉब का टारगेट है अगले 5 साल में 70 लाख। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की सरकार ने राजस्थान के राजस्थान स्पिनिंग और वीविंग मिल्स भिलवाड़ा में जो है उसके साथ एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, जिसके तहत 26,000 जो युवा हैं उत्तर प्रदेश के उन्हें ट्रेनिंग दी जाएगी टेक्सटाइल में, रिटेल में और अपैरल सेक्टर में अगले 4 सालों के अंदर। इसके अलावा 2 इंस्टीट्यूट बनेंगे वाराणसी के अंदर, इसकी कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। पहला बनेगा जो चावल है उस पर अनुसंधान के लिए यानी इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, और दूसरा बनेगा South Asia Regional Centre ISARC। दोनों जो सेंटर हैं ये National Seed Research and Training Centre NSRTC के कैंपस में बनाए जाएंगे, एस्टेब्लिश किए जाएंगे। यानी ऑलरेडी जो बना हुआ सेंटर है National Seed Research and Training Centre Varanasi, उसके अंदर ये दोनों कैंपस बनाए जाएंगे, इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट और साउथ एशिया रीजनल सेंटर। जो राइस वैल्यू जो ये सेंटर बनेगा ये इसमें चावल के ऊपर अनुसंधान किया जाएगा। चावल के अंदर जो खतरनाक केमिकल वगैरह है उनसे हम कैसे निपट सकते हैं, यानी जो हैवी मेटल वगैरह आ जाते हैं चावल के अंदर उस पर कैसे हम निपट सकते हैं, वो भी उस पर भी रिसर्च होगा। इसके अलावा कैपेसिटी बिल्डिंग एक्सरसाइज होंगी, राइस वैल्यू चेन कैसे क्रिएट कर सकते हैं फ्रॉम फार्म टू फोक जिसे बोलते हैं, यानी कि जहाँ पे अन्न पैदा होता है वहाँ से लेके हमारी प्लेट तक चावल में वैल्यू कैसे बढ़ाई जा सकती है, प्रोसेस कैसे किया जा सकता है और अच्छे तरीके से। और ये पहला इस तरह का इंटरनेशनल सेंटर होगा ईस्टर्न इंडिया के अंदर। लखनऊ जो है ये लखनऊ मेट्रो, याद रखिए लखनऊ मेट्रो भारत का पहला मेट्रो बनेगा जिसमें फ्री पानी और टॉयलेट फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी, याद रखिए। और लखनऊ मेट्रो में अपना खुद का FM भी होगा, इनके पास अपना खुद का FM होगा। इसके अलावा फ्री वाईफाई होगा और इस स्मार्ट का नाम दिया गया है, इस कार्ड का नाम दिया गया है go smart card, go smart card, जिसे फ्री वाईफाई मिलेगा। उत्तर प्रदेश के जो चीफ सेक्रेटरी हैं वो राहुल प्रसाद भटनागर थे, लेकिन ये समाजवादी सरकार ने अपॉइंट किया था इन्हें, लेकिन अब जो नई अपॉइंटमेंट है वो है राजीव कुमार। तो ये हैं चीफ सेक्रेटरी उत्तर प्रदेश के नए। योगी आदित्यनाथ जी ने पारदर्शिता लाने के लिए जो ज़मीन की खरीद फरोख्त होती है उसके अंदर, उसके लिए एक वेबसाइट बनाई है जिसका नाम है UPRERA, यानी रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी। इससे पारदर्शिता आएगी, इससे आपको अपनी जो ज़मीन रजिस्टर वगैरह कराते हो उसकी सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी और प्रॉपर एक प्रोसेस रहेगा आपकी रजिस्ट्री से लेकर और फाइनल जब आपकी डिलीवरी हो जाती है ज़मीन की तब तक। उत्तर प्रदेश की सरकार ने जो गरीबी रेखा के नीचे परिवार हैं उनके लिए free power connection scheme launch करी है, यानी फ्री बिजली उन्हें प्रोवाइड की जाएगी। ये अनाउंसमेंट करी और इसको लॉन्च किया श्रीकांत शर्मा ने, जो पावर मिनिस्टर हैं स्टेट के। इनमें उन परिवारों को भी, उन गरीब लोगों को भी जो गरीबी रेखा के नीचे नहीं आते, उनको भी बिजली दी जाएगी बहुत सस्ते में। इसके लिए उन्हें 80 रुपये से लेकर 120 रुपये तक पे करना होगा पावर कनेक्शन के लिए।
और एम्स बन रहा है उत्तर प्रदेश में, आप जानते हैं AIIMS, All India Institute of Medical Science, ये बनेगा गोरखपुर में, लगभग 1750 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा और 750 इसमें बेड होंगे। इसके अलावा जो महिला हैं वो सुरक्षित महसूस करें, इसके लिए योगी आदित्यनाथ ने एक स्पेशल बस चलाने का निर्णय लिया है। इनका नाम है पिंक एयर कंडीशन बस। इनको नाम दिया गया है पिंक एयर कंडीशन बस। ये महिलाओं के लिए होंगी सिर्फ, और इन पे जो खर्चा होगा वो निर्भया फंड के थ्रू होगा। तो ये थे उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर पिछले 7 महीने के। I hope इसमें जो इन्फॉर्मेशन आपने ली वो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए होगी। अब अगर आपने ये वीडियो अच्छे से देखा है तो ये बताइए कि उत्तर प्रदेश में जो एयरपोर्ट बनेंगे 2, वो कहाँ पर बनेंगे। Thank you for watching.